Welcome to all of you in my YouTube channel Learn Math Clearly. तो आप हायर मैथमेटिक्स की एबीसीडी को समझ सको, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स आपके पेन ना क्रिएट करें, मैथमेटिक्स को आप ऑनेस्टली स्टेप बाय स्टेप समझ सको, इसके लिए हमने इस प्लेटफॉर्म पे आ, आपके लिए थोड़ा सा वर्कआउट करा है। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, जैसे थंबनेल में आपको दिख रहा होगा Lucknow University Abstract Algebra, तो अगर अदर students भी देख रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उनको। बस Lucknow University के students को बेनिफिट ये है कि उनको जो अपनी बुक को प्रकाशन केंद्र की फॉलो करते हैं उससे उनको चीज़ें वन बाय वन सीक्वेंस में मिल जाएंगी, ठीक है। उनके जो चैप्टर्स हैं उसी ऑर्डर में उनको कॉन्सेप्ट्स मिलेंगे। अदर students को कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स हर किसी के लिए यूजफुल हैं। और जिस पीडीएफ से ये मैं आपने मेरे लेक्चर्स में देखा होगा, मैं पीडीएफ रन करा के चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ, तो ये पीडीएफ अगर आपको एज ए नोट्स चाहिए तो आप कमेंट करेंगे, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा वीडियो एडिट करके, ठीक है। जैसे कि मैंने बोला कि Learn Math Clearly इस चैनल पे हमने कोशिश करी आपके लिए कि आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो, मैथमेटिकल कोई प्रॉब्लम ना हो। तो अब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा का पेपर हायर मैथमेटिक्स में यहाँ पे पिक करा है और अलजेब्रा पढ़ने के लिए आपको कोई पेन ना हो इसलिए मैंने अलजेब्रा पढ़ने के लिए playlist में आप चैनल के थ्रू भी playlist विजिट कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी बार बार देता हूँ। सबसे पहले अलजेब्रा में मैंने बेसिक्स का एक फोल्डर पढ़ाया हुआ, उसमें चार पांच लेक्चर होंगे, वहाँ पे set, relation, Cartesian product, binary operation, group, isomorphism, homomorphism, जो कुछ भी नेसेसरी चीज़ें हैं आपको अलजेब्रा स्टार्ट करने से पहले वो सब आपको वहाँ पे मिल जाएंगी। दूसरी सीरीज हम लोगों की जो आई, तो जो दूसरी सीरीज लेक्चर सीरीज आई वो ऑटोमॉर्फिज्म की है। ऑटोमॉर्फिज्म का कॉन्सेप्ट 1856 में विलियम रॉबर्ट हैमिल्टन ने ऑब्जर्व करा था। बड़ा ही ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है ग्रुप थियरी में। और इनर ऑटोमॉर्फिज्म, आउटर ऑटोमॉर्फिज्म, ढेर सारी रिजल्ट्स ऑटोमॉर्फिज्म पे। और फाइनली हम लोगों ने इस पे बेस्ड प्रॉब्लम को भी कुछ सॉल्व करा था। तो ऑटोमॉर्फिज्म के बाद जो ऑटोमॉर्फिज्म की सीरीज है, इसके बाद हम लोगों ने कॉन्जुगेट एलिमेंट के नाम से कॉन्जुगेसी की एक दूसरी सीरीज आई है। कॉन्जुगेसी की ऑटोमॉर्फिज्म में प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद कॉन्जुगेसी की सीरीज में कॉन्जुगेट्स रिलेशन क्या है, ये इक्विवेलेंस है, कैसे ये पार्टीशन कर देता है, और क्लास इक्वेशन डिस्कस करा, जो ग्रुप थियरी की लग्रांज थ्योरम है, माइलस्टोन है ग्रुप थियरी की, उसको डिस्कस करा। ऐसे ढेर सारे मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट जो कॉन्जुगेसी के कॉन्सेप्ट में आते हैं उनको हमने डिस्कस करा, थ्योरम्स के प्रूफ भी करे, डिस्क्रिप्टिव प्रॉब्लम्स भी हमने देखी और ढेर सारी इस कॉन्सेप्ट पे इस प्रॉब्लम को वहाँ पे भी हमने डिस्कस करा। इसके बाद प्रेजेंट में नॉर्वे के एक मैथमेटिशियन थे पीटर साइलो। साइलो ने क्या करा, कॉन्जुगेसी की सीरीज में मैंने आपको बताया नहीं लग्रांज थ्योरम डिस्कस करा है। लग्रांज भी एक मैथमेटिशियन थे। लग्रांज ने बताया था order of sub group divides order of group. तो ये लग्रांज थ्योरम के कन्वर्स पार्ट में पॉसिबिलिटी क्या है, कब कन्वर्स ट्रू हो जाएगा, इसको लेकर पीटर साइलो ने, जो अनदर मैथमेटिशियन थे नॉर्वे के, इन्होंने वहाँ पे चीज़ें देखी, कई मैथमेटिकल आस्पेक्ट्स को अदर कंसीडर करा और कोशिश करी तो तीन साइलो की तीन थियोरम्स हैं, इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं, उसको sylow-theory के सीरीज में हम लोग देख रहे हैं। हालाँकि तीनों थियोरम्स स्टेटमेंट हम लोगों ने क्लियर कर लिए हैं, प्रूफ ही कर लिया है। अभी हम अपने को मास्टर हैंड बनाएँगे इस प्रेजेंट लेक्चर सीरीज जो चल रही है अभी sylow-theory के नाम से। इसमें प्रीवियस में जो लेक्चर हो चुके हैं उसमें हम लोगों ने साइलो की फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड जो तीनों थियोरम्स हैं उनके स्टेटमेंट्स और उनके प्रूफ्स देख लिए हैं। प्रेजेंट में आपकी स्क्रीन पे आज का लेक्चर जो दिख रहा होगा application theorem, तो जो साइलो की तीनों थियोरम्स थी उनसे उनके कुछ कॉन्सिक्वेंसेज निकल के आए, कुछ उनसे अदर रिजल्ट्स निकल के आए, कोरलरीज आई, उनको जरा हम यहाँ वन बाय वन एक दो कोरलरीज हैं देख लेते हैं। Then after हम sylow-theory में जो तीनों थियोरम्स हैं इस पे बेस्ड ढेर सारी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और अपने कॉन्सेप्ट को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे। ठीक है, तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ये sylow theorem, sorry application theorems कुछ कोरलरीज हैं sylow theorems की, जरा उसको हम लोग देखते हैं one by one. Sylow theorems मैंने प्रीवियस में लेक्चर में कवर कर रखे हैं तीनों थियोरम्स, आप अच्छे से वहाँ विजिट कर सकते हैं। तो देखते हैं जरा, पहली application theorem कह लीजिए या कोरलरी कह लीजिए, वो आपसे क्या कहती है कि पी एंड क्यू आर, अभी जब प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो ये कोरलरी ये रिजल्ट्स बड़े यूजफुल होंगे वहाँ पे। If P and Q are distinct primes, मतलब पी और क्यू दो प्राइम नंबर हैं, such that P less than Q, मतलब कि जैसे थ्री और फाइव आपका दो प्राइम नंबर है और उनमें से कोई एक छोटा हो, जैसे थ्री आपका, थ्री आपका लेस देन फाइव है, तो आपसे बोला जा रहा है कि if P and Q are distinct primes with P less than Q, then every group G, then every group G of order P Q, मतलब कि P Q product P Q, P Q order का हर एक ग्रुप जो होगा उसके पास has a single sub group of order Q, उसके पास एक सिंगल सब ग्रुप होगा ऑर्डर क्यू का, and this sub group is normal in G. देखिए ये रिजल्ट आपको दिया जा रहा है, ये रिजल्ट आपको दिया जा रहा है, आप इसका यूज करेंगे, एक टूल आपको प्रोवाइड करा जा रहा है कि अगर पी और क्यू दो प्राइम नंबर हैं, पी और क्यू दो डिस्टिंक्ट अलग अलग प्राइम नंबर हैं और इस तरीके की पी लेस देन क्यू हो, तो पी क्यू ऑर्डर के हर एक ग्रुप के पास एक सिंगल सब ग्रुप होगा और उसका ऑर्डर क्या होगा, क्यू होगा। साथ में ये बात भी प्रोवाइड कर दी गई कि वो जो सब ग्रुप, सिंगल सब ग्रुप होगा क्यू ऑर्डर का, वो जी में नॉर्मल होगा। क्या होगा, जी में नॉर्मल होगा। अभी कोई भी ग्रुप, कोई भी सब ग्रुप नॉर्मल कैसे होता है, ये मैंने अपने लेक्चर की स्पेशलिटी यही है, आप playlist विजिट करेंगे तो वहाँ पे जैसे मुझे आपको बताना है क्लाइन बी फोर ग्रुप क्या है, किसी भी सबसेट को सब ग्रुप कैसे प्रूफ करेंगे, नॉर्मल सब ग्रुप क्या होते हैं कैसे प्रूफ करेंगे, कोसेट्स क्या है, साइक्लिक ग्रुप क्या है, जनरेटर क्या है, ये जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है मैंने playlist में नॉलेज कैप्सूल के नाम से इंसर्ट करी है। नॉलेज कैप्सूल में सात आठ लेक्चर्स होंगे, वहाँ पे वो चीज़ें रखी हुई हैं, आप विजिट कर सकते हैं वहाँ से। ठीक है, तो आपको ये टूल यहाँ पे, यहाँ तक आपको क्या टूल प्रोवाइड करा गया है, यहाँ तक आपके पास ये टूल आया कि अगर पी और क्यू दो प्राइम डिस्टिंक्ट प्राइम्स हैं, जैसे आपका थ्री और फाइव दो डिस्टिंक्ट अलग अलग प्राइम नंबर्स हैं, और इसमें आपको पता है ये थ्री लेस देन फाइव है, मतलब दो डिस्टिंक्ट प्राइम्स हैं तो ऑब्वियस है कोई एक तो छोटा होगा ही, अलग अलग प्राइम्स है तो। तो ऐसे केस में आपके पी के रोल में आपका थ्री आ गया और क्यू के रोल में जो फॉर्मेट दिया है आपको क्यू के रोल में फाइव आ गया। अभी आपसे थ्योरम, ये रिजल्ट आपसे ये कहता है।
कि अब पी क्यू ऑर्डर के, पी क्यू ऑर्डर मतलब three into five, three into five, तो आपके फिफ्टीन ऑर्डर के जितने भी ग्रुप एग्जिस्ट करेंगे, व्हाट एवर, आपको नहीं पता वो ग्रुप के एलिमेंट्स क्या होंगे, उसमें बाइनरी ऑपरेशन क्या होगा, आपको नहीं पता, लेकिन ये रिजल्ट आपको इंपॉर्टेंट टूल प्रोवाइड कर रही कि अगर आपने थ्री और फाइव, अब मैं एक एग्जांपल यहाँ दे रहा हूँ, आप दो कोई भी डिस्टिंक्ट प्राइम पी क्यू ले लीजिए तो उनका प्रोडक्ट पी क्यू ऑर्डर मतलब कि फिफ्टीन ऑर्डर का, अब यहाँ पे इस केस में फिफ्टीन ऑर्डर का कोई भी आप ग्रुप लीजिए, उसके पास एक सिंगल सब ग्रुप होगा, एक सब ग्रुप सिंगल तो होगा ही, और वो सब ग्रुप कौन होगा, क्यू ऑर्डर का। क्यू आपका क्या था, क्यू ऑर्डर का, क्यू ग्रेटर था, मतलब कि फाइव ऑर्डर का एक सब ग्रुप तो एग्जिस्ट करेगा ही उसके पास। अगर देखिए आपने फिफ्टीन ऑर्डर का कोई ग्रुप ले लिया तो फाइव ऑर्डर का, ये मैं सिर्फ ऑर्डर लिख रहा हूँ, फाइव ऑर्डर का एक सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा और वो फिफ्टीन ऑर्डर वाले ग्रुप में नॉर्मल होगा। इतनी बात आपको प्रोवाइड करी गई इस थ्योरम में। आगे भी अभी आपको कुछ बताया जा रहा है, देखिए hence G is not simple. मैंने आपको प्रीवियस में कहीं पे ये बात बताई होगी कि सिंपल ग्रुप्स क्या होते हैं, एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, मैंने प्रीवियस में बताया होगा, नॉलेज कैप्सूल से आप उसको विजिट भी कर सकते हैं। देखिए सिंपल के रिगार्डिंग मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास जी कोई ग्रुप है, जी कोई ग्रुप है तो उसके पास दो इम्प्रॉपर सब ग्रुप एग्जिस्ट करते हैं। एक तो ये आपका ग्रुप खुद का सब ग्रुप होता है, ये इम्प्रॉपर, और दूसरा आप आइडेंटिटी एलिमेंट को ले लीजिए, किसको, आइडेंटिटी एलिमेंट को ले लीजिए, तो ग्रुप खुद का सब ग्रुप होता है और आइडेंटिटी एलिमेंट भी सब ग्रुप होता है। तो ये दोनों ग्रुप खुद का सब ग्रुप हो जाए या आइडेंटिटी एलिमेंट खुद के सब ग्रुप हो जाए, ये दोनों इम्प्रॉपर सब ग्रुप कहलाते हैं, या इनको बोलते हैं ट्रिवियल सब ग्रुप। क्या बोलते हैं, इम्प्रॉपर या ट्रिवियल सब ग्रुप, ठीक है। ये यहाँ पे इंफॉर्मेशन मैंने प्रीवियस में भी दी थी, लेकिन सिंपल ग्रुप बताने के लिए ज़रूरी था। अभी मैं आपको सिंपल ग्रुप रिकॉल करा रहा था, प्रीवियस में बता चुका हूँ। तो अगर आपका जी कोई ग्रुप है और इसके पास, इसके पास कोई नॉर्मल, कोई प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट ना करे, कोई प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट ना करे, तो ये सिंपल हो जाता है। देखिए जब मैंने प्रॉपर बोला, इसीलिए मैंने आपको पहले इम्प्रॉपर बताया। इम्प्रॉपर का मतलब आइडेंटिटी और वही ग्रुप खुद, ये दोनों अपने किसी भी ग्रुप के लिए आइडेंटिटी वाला जो सब ग्रुप है, सिंगल आइडेंटिटी एलिमेंट कंटेन करने वाला, और दूसरा ग्रुप का पूरा सेट खुद ही, ये दोनों इम्प्रॉपर होते हैं। इनको छोड़ के जितने अदर सब ग्रुप्स होंगे वो सब प्रॉपर होंगे, ठीक है, वो सब प्रॉपर होंगे या नॉन ट्रिवियल होंगे, दो नाम दिए जाते हैं। तो जो प्रॉपर सब ग्रुप्स हैं, मतलब कि आइडेंटिटी और ग्रुप को छोड़ के, अब जरा देखिए सिंपल मैं आपको रिकॉल करा था। अब अगर आपके पास जी कोई ग्रुप है, जी आपके पास कोई ग्रुप है और उसके पास कोई भी ऐसा एच सब ग्रुप एग्जिस्ट ना करे जो प्रॉपर हो और नॉर्मल हो। देखिए नॉर्मल मैंने आपको बता रखा, फिर भी रिपीट कर दे रहा हूँ। नॉर्मल सब ग्रुप्स ऐसे सब ग्रुप्स होते हैं जो ग्रुप को डिस्टिंक्ट कोसेट्स में बांट देते हैं। अभी आपको कोसेट्स में पेन होगा तो रिपीटेशन पॉसिबल नहीं हर स्टेप में। आप नॉलेज कैप्सूल विजिट करिए, वहाँ पे कोसेट मैंने बताया हुआ है। अभी नॉर्मल की प्रॉपर्टी, कोई भी सब ग्रुप नॉर्मल है तो बस आप अभी अगर प्रेजेंट लेक्चर देख रहे हैं तो इतना समझिए कि नॉर्मल सब ग्रुप्स जो होते हैं वो ग्रुप का, वो ग्रुप को कोसेट्स में बांट देते हैं और वो कोसेट्स डिस्टिंक्ट होते हैं, ठीक है। ये प्रॉपर्टी नॉर्मल की एक स्पेशल कैटेगरी, आप नॉर्मल सब ग्रुप समझना चाहते हैं तो playlist विजिट करेंगे। और सिंपल के रिगार्डिंग मैंने आपको डेफिनेशन बता दी। सिंपल सब ग्रुप्स, सिंपल ग्रुप्स कैसे होते हैं? कोई ऐसा ग्रुप जिसके पास कोई प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप एच एग्जिस्ट ना करे। प्रॉपर नॉर्मल मतलब कोई ऐसा नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट ना करे जो प्रॉपर हो, जो प्रॉपर हो मतलब ग्रुप और आइडेंटिटी के अलावा कोई दूसरा सब ग्रुप एग्जिस्ट ना करे ग्रुप के पास जो प्रॉपर और नॉर्मल हो। इसका मतलब अगर ऐसा है तो जी आपका सिंपल हो जाएगा, ठीक। अभी जो थ्योरम आपको प्रोवाइड करी गई थी टूल, उसमें आपसे बोला गया कि पी और क्यू अगर दो प्राइम नंबर हैं सच दैट आपका पी लेस देन क्यू है, तो पी क्यू ऑर्डर के ग्रुप के पास क्यू ऑर्डर का एक नॉर्मल, क्यू ऑर्डर का एक नॉर्मल सिंगल सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा, ठीक। आगे आपसे बोला जा रहा है hence G is not simple, जो पी क्यू ऑर्डर का ग्रुप आपका बनेगा वो सिंपल नहीं होगा। अभी अभी मैंने आपको सिंपल ग्रुप की डेफिनेशन बताई, मैंने सिंपल ग्रुप की क्या डेफिनेशन बताई? सिंपल ग्रुप वो ग्रुप्स कहलाएंगे, सिंपल ग्रुप्स आपके वो ग्रुप्स कहलाएंगे जिनके पास कोई भी नॉर्मल सब ग्रुप ना हो, नॉर्मल ना हो और प्रॉपर, मतलब कि कोई भी सब ग्रुप नॉर्मल और प्रॉपर दोनों प्रॉपर्टीज को फुलफिल करने वाला ना हो। लेकिन यहाँ पे क्या है, यहाँ पे तो आपको ऊपर ही बोल दिया गया ना कि पी क्यू जो होगा आपका, उसके पास पी क्यू ऑर्डर का जो सब ग्रुप, पी क्यू ऑर्डर का जो ग्रुप होगा आपका, उसके पास क्यू ऑर्डर का एक नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा। तो नॉर्मल जब एग्जिस्ट कर गया तो सिंपल तो ऐसे भी नहीं होगा। बात मतलब सही है कि hence G is not simple, सही बात है, सिंपल ग्रुप नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सिंपल ग्रुप होने के लिए मैंने डेफिनेशन आपको बताई कि कोई भी ग्रुप सिंपल होगा अगर उसके पास कोई भी प्रॉपर नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट ना करे, और यहाँ पे नॉर्मल सब ग्रुप तो क्यू ऑर्डर का एग्जिस्ट ही कर रहा है तो सिंपल तो होगा नहीं। जरा आगे देखते हैं क्या बोला गया। If Q is not congruent to one modulo P then G is abelian and cyclic. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट टूल आगे आपको प्रेडिक्ट करा जा रहा है। एक कंडीशन बोली जा रही कि अगर क्यू, आपने पी और क्यू प्राइम्स तो खोज ही लिए जहाँ पे पी लेस देन क्यू है, और फिर आपने प्रेडिक्ट कर दिया कि पी क्यू ऑर्डर का, पी क्यू ऑर्डर का कोई भी ग्रुप आप लीजिए उसके पास क्यू ऑर्डर का एक नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा, एक क्यू ऑर्डर का नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा। इतनी बातें कर ली और यहाँ पे ये भी बोल दिया, इसका मतलब पी क्यू ऑर्डर का जो ग्रुप जी होगा ये सिंपल नहीं होगा क्योंकि नॉर्मल एग्जिस्ट कर रहा है, नॉर्मल ग्रुप एग्जिस्ट कर रहा है। अभी एक बात आपसे और बोली जा रही है, अगर इतनी सिचुएशन है ठीक है, इसके साथ ही ये क्यू आपका, क्यू आपका कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट टू वन ना हो मॉडुलो पी में। ये मैंने आपको जब साइलो की थ्योरम में आपको बता रहा था तो मैंने ये कॉन्ग्रुएंस रिलेशन आपको समझाया था, मैंने आपको मॉडुलो, मॉडुलो सिस्टम समझाया था कि मॉडुलो सिस्टम में कैसे क्या चीज़ें होती हैं, कैसे आप इक्विवेलेंट नंबर में कन्वर्ट कर ले। तो एक बार मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, वैसे मैंने इसको साइलो, इसी sylow theory की सीरीज में बताया था आपको। तो ज़रा मैं आपको मॉडुलो एक बार फिर से रिपीट कर दूँ, फिर ये कॉन्ग्रुएंसी वाली बात समझाता हूँ। देखिए मॉडुलो मैंने आपको एक रिलेशन इक्विवेलेंस रिलेशन बताया हुआ था। इक्विवेलेंस रिलेशन में मैंने आपको बताया था कि दो नंबर का डिफरेंस जैसे ए माइनस बी, मैंने आपको वहाँ पे बताया था कि ए माइनस बी, एक मैं रिलेशन डिफाइन करूँ इंटीजर्स पे, इंटीजर्स पे कि ए माइनस बी मेरा डिविजिबल बाई एम है, एम कोई भी नंबर है आपका। ए और बी सारे नंबर्स कहाँ से आ रहे हैं, एम ए बी ये सब इंटीजर्स से आ रहे हैं। तो इंटीजर्स के सेट पे, ये इंटीजर्स के सेट पे जेड से डिनोट करते हैं इंटीजर्स को। तो इंटीजर्स के सेट पे मैं एक रिलेशन डिफाइन मैंने करा था कि किसी भी दो नंबर का डिफरेंस की मॉड मतलब एब्सोल्यूट वैल्यू एम से डिविजिबल हो, और ये रिलेशन आपका वहाँ पे इक्विवेलेंस आ गया था, इक्विवेलेंस आ गया था। तो इक्विवेलेंस रिलेशन ने पार्टीशन कर दिया था चीज़ों का। मैं वहाँ से बस इतनी बात आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि आपने बाइनरी नंबर सिस्टम पढ़ा होगा ना, बाइनरी नंबर सिस्टम में जीरो और वन सारे नंबर्स को आप one two three five ten eleven whatever जितने भी नंबर्स हैं सबको आप जीरो और वन में कन्वर्ट कर लेते हो बाइनरी नंबर सिस्टम में। हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम, ये सब इक्विवेलेंस रिलेशन जो मैंने आपको बताया है, नॉलेज कैप्सूल में आप जाएंगे, इक्विवेलेंस रिलेशन मैंने पढ़ाया है और वहाँ पे ये बाइनरी सिस्टम कैसे बनता है, ऑक्टाडेसिमल सिस्टम, ये सारी चीज़ें समझाई हुई हैं वहाँ पे। तो मैं आपको ये रिकॉल कराना चाहता हूँ यहाँ पे कि मॉडुलो सिस्टम क्या होते हैं। जैसे आपको ये कहा जाए थ्री प्लस फाइव आप कर लीजिए, मॉडुलो सिस्टम एक ऐसी न्यू मैथमेटिक्स आपके सामने इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, एक ऐसा मैथमेटिकल वर्ड इंट्रोड्यूस करते हैं जिसमें सारे नंबर्स को आप कुछ फाइनाइट नंबर्स में कन्वर्ट कर लेते हो, कुछ फाइनाइट नंबर्स में कन्वर्ट कर लेते हो। ये बात क्या है ज़रा समझते हैं। अगर मैं आपसे बोलूँ थ्री प्लस फाइव को आप ऐड करिए तो आपका आंसर होगा टेन, आपका आंसर होगा टेन। लेकिन अगर मैं बोलूँ थ्री प्लस फाइव को आप एडिशन मॉडुलो फाइव, यहाँ मॉडुलो एम लगा दिया ना, एडिशन मॉडुलो फाइव में बताइए तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले थ्री प्लस फाइव को आप ऐड कर लीजिए, सॉरी मैंने यहाँ पे गलत लिख दिया है, थ्री प्लस फाइव आपका एट आएगा, थ्री प्लस फाइव आपका एट आएगा। तो अगर मैं आपसे बोलूँ ये एडिशन मॉडुलो, एडिशन मॉडुलो आप बताइए तो आप सिंपली पहले थ्री प्लस फाइव को ऐड कर लीजिए, एट आ जाएगा। अभी मॉडुलो फाइव लगा है तो फाइव से आप, आपका ये एट जो है ये मॉडुलो फाइव के सिस्टम में एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि मॉडुलो सिस्टम में नंबर्स जो होते हैं वो उससे छोटे आने चाहिए। तो फाइव से आप डिवाइड करिए एट को, फाइव से आप एट को डिवाइड करिए और जो रिमाइंडर बचे उसको यहाँ पे लिखना है, रिमाइंडर यानी कि थ्री। लिखने का एक मैं जनरल तरीका आपको दे दे रहा हूँ। देखिए अगर दो number A plus modulo M, addition modulo M में ए प्लस बी को लिखना है तो आप क्या करोगे, आप ए प्लस बी को ऐड करो, ए प्लस बी को ऐड करो और एम, एम से डिवाइड करो। क्या करो, एम से डिवाइड करो। क्वेसेंट क्या आता है हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो रिमाइंडर यहाँ आर आएगा, रिमाइंडर वो यहाँ पे आप लिखेंगे। समझ में आ रही चीज़ें। अगर A addition A plus B addition modulo M लिखा हुआ है तो आप ए प्लस बी को ऐड करिए और एम से डिवाइड करिए। क्वेसेंट से मेरा मतलब नहीं है, जो रिमाइंडर आएगा, जो रिमाइंडर आएगा वो यहाँ पे लिखते हैं। एडिशन मॉडुलो की दुनिया ऐसी होती है, एडिशन मॉडुलो में एडिशन ऐसे करे जाते हैं, ठीक है। और मॉडुलो सिस्टम जैसे मैंने आपको बोल दिया मॉडुलो फाइव, मैं अगर बोल दूँ मॉडुलो फाइव तो इसका मतलब मैं ये बता रहा हूँ आपसे कि zero one two three four, आप जितने भी नंबर्स होंगे आपके इंटीजर्स, जितने भी नंबर्स होंगे सबको आप zero one two three four के इक्विवेलेंट लिख सकते हो। अगर मैंने मॉडलो फाइव बोल दिया तो मैंने आपकी मैथमेटिकल वर्ड को श्रंक कर दिया, मैंने मैंने उसको कॉन्ट्रैक्ट कर दिया zero one two three four में। अब तो आपने सारे नंबर, मैं आपसे बोलूँ सिक्सटीन को लिखो, सिक्सटीन को आप मॉडलो फाइव में लिखो तो आप क्या करोगे, फाइव से सिक्सटीन को डिवाइड करोगे, जो रिमाइंडर बचेगा उसको लिखोगे। तो फाइव थ्री जब फिफ्टीन, रिमाइंडर क्या बचा वन, यानी कि zero one two three four में से आपका कोई एक नंबर आ जाएगा जो सारे नंबर्स को, अलग अलग नंबर्स को रिप्रेजेंट करे। अब जरा इसी चीज़ को ऐसे लिखते हैं, देखिए सिक्सटीन किसके इक्विवेलेंट आएगा मॉडलो फाइव में, ऐसे मॉडलो फोर मॉडलो सेवन आप कुछ भी बना सकते हो, तो उसको ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। आपका सिक्सटीन मॉडुलो मॉडुलो फाइव में क्या आएगा, फाइव थ्री या फिफ्टीन, रिमाइंडर ही लिखते हैं तो रिमाइंडर वन आएगा। ऐसे ये जो ये जो फॉर्मेट लिखा है ना, इसको बोलते हैं कॉन्ग्रुएंस इक्वेशन, कॉन्ग्रुएंस इक्वेशन बोलते हैं। जैसे आप जनरल इक्वेशन पढ़ते हो ऐसे कॉन्ग्रुएंस इक्वेशन होती है। और ये आपको ये बता रही होती है कि सिक्सटीन नंबर जो आपका है ये मॉडुलो फाइव की दुनिया में वन के इक्विवेलेंट है, वन के इक्विवेलेंट है। ये आप मॉडुलो फाइव में कैसे कन्वर्ट करते हो चीज़ों को ये भी मैंने बता दिया, और ये रिलेशन भी समझा दिया आपको कि सिक्सटीन नंबर आपका मॉडुलो फाइव की दुनिया में वन के इक्विवेलेंट है। कैसे, जो फाइव नंबर है इससे डिवाइड करेंगे सिक्सटीन को और जो रिमाइंडर बचेगा वो यहाँ लिखा जाता है। तो ज़रा देखिए ये मैंने सही लिखा है, एट कॉन्ग्रुएंट होगा आपके नंबर थ्री के मॉडुलो फाइव में, मैंने सही लिखा है। देखिए फाइव से आप एट को डिवाइड करिए, रिमाइंडर थ्री बचेगा ना, मतलब एट जो है ये थ्री के कॉन्ग्रुएंट है, तीन लाइन मैंने ड्रा करी मतलब कॉन्ग्रुएंट है मॉडुलो फाइव के। अब जरा एक चीज़ आप देखिए, अगर मैं लिखूँ इलेवन, इलेवन कॉन्ग्रुएंट है टू के मॉडुलो फाइव में, बताइएगा सही लिखा हूँ कि नहीं। फाइव से इलेवन को डिवाइड करिए और रिमाइंडर यहाँ लिखना है तो फाइव टू या टेन, रिमाइंडर क्या बचा वन, लेकिन मैंने यहाँ पे टू लिखा है, मतलब इलेवन आपका टू के कॉन्ग्रुएंट नहीं है मॉडुलो फाइव में। मॉडुलो फाइव की दुनिया में टू इलेवन को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको तो यही सिखाया कि जो मॉडुलो फाइव है, मॉडुलो सिक्स है, जो भी मॉडुलो लगा है उससे आप डिवाइड करिए नंबर को और रिमाइंडर लिखिए यहाँ पे, जो रिमाइंडर है वो कॉन्ग्रुएंट होता है। तो आपने जब डिवाइड करा फाइव टू जा टेन तो रिमाइंडर तो वन आया, लेकिन यहाँ मैंने टू रखा है, इसका मतलब ये आप इसको क्रॉस कर दीजिए, क्रॉस कर दीजिए। और अब इसको रीड करेंगे, eleven is not congruent to two, eleven number is not congruent to number two in modulo five, मतलब इलेवन दो के कॉन्ग्रुएंट नहीं है, इक्विवेलेंट नहीं है मॉडुलो फाइव की दुनिया में। तो ये बात आपको समझ में आई। अब जरा जो application theorem हम आपको बता रहे थे उसमें जो कॉन्ग्रुएंस रिलेशन आई है उसको जरा मैं आपको बता दूं, जरा मैं उसको आपको बता दूं। यहाँ पे if Q is not congruent to one modulo P then G is abelian and cyclic. आप जरा मैं इस application theorem जो वन है इसको फिर से रिकम्बाइन करता हूँ, पूरा फिर से आपके सामने रखता हूँ। आपको क्या करना है, आपको दो प्राइम नंबर पी और क्यू लेने हैं।
जो कि आपस में डिस्टिंक्ट हो, यानी अलग अलग हो। जैसे मैंने थ्री और फाइव को एग्जांपल लिया, अभी दो अलग अलग प्राइम्स लिए हैं तो आपको ये तो पता चल ही जाएगा कि कौन छोटा है कौन बड़ा है। कुछ देर के लिए सपोज कर लीजिए अगर आपका पी वाला छोटा है क्यू वाला बड़ा है, अब उन दोनों प्राइम्स का प्रोडक्ट अगर आप करते हैं पी क्यू, जैसे आपने थ्री फाइव लिया था तो थ्री फाइव जब फिफ्टीन, फिफ्टीन ऑर्डर के जितने भी ग्रुप्स अलजेब्रा में एग्जिस्ट करेंगे उन सब के पास एक सिंगल सब ग्रुप होगा जो कि नॉर्मल होगा, और वो कितने ऑर्डर का होगा, वो कितने ऑर्डर का होगा, वो आपका फाइव ऑर्डर का होगा। बोला गया था अगर पी क्यू दो आपने डिस्टिंक्ट प्राइम्स ढूंढ लिए हैं जहाँ पे पी लेस देन क्यू है, तो पी क्यू ऑर्डर के सारे ग्रुप्स के पास एक सिंगल नॉर्मल सब ग्रुप होगा और उसका ऑर्डर क्यू होगा, उसका ऑर्डर क्यू होगा, ठीक है। और इसके आगे आपसे ये बातें बोली जा रही हैं कि अगर क्यू, अगर ये क्यू नंबर जो है ये वन के कॉन्ग्रुएंट ना हो मॉडुलो पी में, मॉडुलो पी में ये वन के कॉन्ग्रुएंट ना हो, मतलब ये नंबर क्यू वन की इक्वल नहीं लिखा जा सके मॉडुलो पी की दुनिया में। ये मैंने आपको समझा दिया ना कैसे चीज़ें होती हैं कि आप पी से डिवाइड करो क्यू को और आपका रिमाइंडर वन ना बचे। क्या करो, पी से क्यू को डिवाइड करो और रिमाइंडर वन ना बचे तो आप कहोगे Q is not congruent to one in modulo P. तो अगर ऐसा भी हो जाता है तो आपका जो पी क्यू ऑर्डर का ग्रुप जी है ना, जो पी क्यू ऑर्डर का ग्रुप जी है वो अबेलियन और साइक्लिक हो जाएगा। ये अबेलियन मैंने आपको बताया हुआ है कि कोई भी ग्रुप अगर कॉम्यूटेटिविटी की प्रॉपर्टी को होल्ड करने लगता है तो वो अबेलियन हो जाता है। ग्रुप क्या है, मैंने अपने हर लेक्चर में आपको बताया, एक non empty set along with a binary operation, closure, associativity, existence of identity, existence of inverse को फुलफिल करे चार प्रॉपर्टीज को, तो ग्रुप हो जाता है। और अगर एक additional property Niels Abel Norway के मैथमेटिशियन थे, उन्होंने बोला अगर कॉम्यूटेटिविटी होल्ड करने लगे तो ये उनके ऑनर में कॉम्यूटेटिव या फिर अबेलियन ग्रुप बोल दिया जाता है। अबेलियन ग्रुप आपको पता होना चाहिए, मैंने क्लियर करा पहले भी। साइक्लिक यहाँ रिपीट नहीं करूँगा, साइक्लिक ग्रुप आप नॉलेज कैप्सूल से देखिए। तो ग्रुप जी, ग्रुप जी जो पी क्यू ऑर्डर का है उसकी कितनी प्रॉपर्टीज आपको पता चल गई, आपको पता चल गई कि कोई भी ग्रुप अगर पी क्यू ऑर्डर का है जहाँ पे पी लेस देन क्यू है तो उसके पास क्यू ऑर्डर का एक नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा। देखिए अब क्यू ऑर्डर का एक नॉर्मल सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा और इसके साथ ही, इसके साथ ही क्या, इसके साथ ही अगर क्यू, क्यू जो प्राइम आपने ढूंढा है वो वन के कॉन्ग्रुएंट ना हो मॉडुलो पी में, मॉडुलो पी में, तो आपका ग्रुप जो पी क्यू ऑर्डर का है वो अबेलियन और साइक्लिक हो जाएगा। एक जरा और एक रिजल्ट देख लेते हैं सेकेंड वाला, इसके बाद हम नेक्स्ट लेक्चर में जब मिलेंगे तो ढेर सारी प्रॉब्लम्स के साथ मिलेंगे और उस प्रॉब्लम्स को हम लोग ब्रेक करेंगे अभी तक जो हमने sylow theory में पढ़ा। जरा एक लास्ट रिजल्ट देख लेते हैं। Let H and K be finite sub groups of a group G. आपके पास कोई ग्रुप जी है और एच और के उसके दो फाइनाइट सब ग्रुप हैं, तो जरा उनके प्रोडक्ट का ऑर्डर कैसे निकालते हैं जरा वो देख लेते हैं।
देखिए, अगर आपके पास कोई ग्रुप जी है, कोई ग्रुप जी है और उस आपके पास दो फाइनाइट सब ग्रुप हैं, फाइनाइट सब ग्रुप मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट्स उसमें, नंबर ऑफ एलिमेंट्स उसमें फिक्स हैं। तो अगर आपके पास एच और के, एच और के दो फाइनाइट सब ग्रुप्स हैं। अच्छा, एक चीज़ ज़रा यहाँ पे जो व्यूअर्स हैं वो ध्यान देंगे ज़रा, वैसे ड्रा तो मैंने डायग्राम कर दिया, बताएंगे ज़रा मैंने जो दोनों सब ग्रुप्स दिखाए हैं सही दिखाए हैं कि नहीं, दो सब ग्रुप्स मैंने ड्रॉ करे हैं सही करे हैं कि नहीं। ये मैंने एच ड्रॉ कर दिया, मैंने के ड्रॉ कर दिया। क्या ये पॉसिबल है कि कोई भी सब ग्रुप्स हों और वो टोटली डिस्टिंक्ट हों? बिल्कुल नहीं पॉसिबल है। मैंने यहाँ गलत ड्रॉ करा है। क्यों गलत ड्रॉ करा है? क्योंकि कोई भी सब ग्रुप होगा, ग्रुप के पास आइडेंटिटी एलिमेंट तो एक ही है ना, आइडेंटिटी एलिमेंट तो यूनिक होता है और आइडेंटिटी एलिमेंट हर एक ग्रुप में होना चाहिए, मतलब इसमें भी आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, इसमें भी होगा। तो मुझे एटलीस्ट इंटरसेक्शन एक पॉइंट पे तो दिखाना ही था, मतलब कि मुझे यूँ बनाना था। देखिएगा, एक सब ग्रुप ये, एक सब ग्रुप ये, अभी इसके इंटरसेक्शन में और कुछ हो या ना हो लेकिन आइडेंटिटी एलिमेंट तो होगा ही ना, तो मैंने गलत ड्रॉ करा था, ठीक है। आप ऐसे मैथमेटिकल चीज़ों को ऐसे कैच करेंगे, ठीक, गलत ड्रॉ कर दिया लेकिन आपको ऐसे समझना होगा चीज़ें कि कॉन्सेप्ट्स कैसे होते हैं। फिलहाल मैं ये आपको बता रहा था कि अगर जी कोई ग्रुप है और आपके पास एच और के, एच और के दो फाइनाइट, दो फाइनाइट सब ग्रुप्स हैं, तो एच के का ऑर्डर क्या होगा, ऑर्डर ऑफ एच के, यानी कि एच के का आप प्रोडक्ट कर लीजिए और फिर एच के का ऑर्डर क्या होगा वो लिखा जा सकता है order of H dot order of K upon order of H intersection K. देख लीजिए अभी order of H intersection K, अगर अब वही अब अभी मैंने क्या बनाया था, ऐसे एच को अलग बनाया था, के को अलग बनाया था, मतलब इसमें इंटरसेक्शन में एलिमेंट ही नहीं थे, जीरो हो जाता। और अगर जीरो हो जाता तो ये फार्मूला इनफाइनाइट यानी कि मीनिंगलेस हो जाता, फार्मूला आपका फार्मूला मीनिंगलेस हो जाता। लेकिन नहीं, एच और के के पास एटलीस्ट एक एलिमेंट तो कॉमन होगा ही, वो होगा आइडेंटिटी। क्यों? क्योंकि ग्रुप के पास आइडेंटिटी एलिमेंट तो यूनिक होता है ना, एक ही आइडेंटिटी होती है और वो आइडेंटिटी सारे सब ग्रुप शेयर करेंगे, वही आइडेंटिटी, एक ही आइडेंटिटी को सारे सब ग्रुप शेयर करेंगे, क्योंकि सब ग्रुप्स को भी तो ग्रुप बनने के लिए आइडेंटिटी चाहिए ना। इसीलिए ऑर्डर ऑफ एच इंटरसेक्शन के एटलीस्ट वन तो होगा ही होगा, क्योंकि एटलीस्ट आइडेंटिटी एलिमेंट तो होगा ही होगा। देखिए तो ऑर्डर ऑफ एच के को आप ऐसे लिख सकते हो, order of H dot order of K upon order of H intersection K. ये फॉर्मूले का हम यूज करेंगे और जो application theorem ऊपर बताई उसका भी यूज करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं प्रॉब्लम्स के साथ, तब तक आप इनको रिपीट करेंगे।